हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ कि रोज़ की तरह आप सब भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही काम की वीडियो। इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे ढेर सारे घरेलू काम से जुड़े ऐसे तरीके जो आपके रोज़ के काम को बेहद आसान कर देंगे। और साथ ही साथ आप गैस सिलेंडर की बचत कैसे कर सकते हैं, गैस जल्दी ख़त्म ना हो, उसके लिए भी मैं आपको एक बहुत बढ़िया तरीका बताने वाली हूँ। तो फिर चलिए बिना देरी के वीडियो देखना शुरू करते हैं। वीडियो ज़रा से भी पसंद आई तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा और साथ ही साथ अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, पहली टिप आती है हमारी किचन से। जब कभी भी हम किचन में बर्तन धोने का काम करते हैं तो ये जो ग्रीन वाला हमारे पास स्कॉच ब्राइट होता है, धीरे धीरे करके ना ये घिस जाता है और इसे हम बेकार समझकर फेंक देते हैं। ज़्यादातर लोग यही काम करते हैं, लेकिन आप इसे फेंकने के जगह ना इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले आपको ये करना है कि इसको अच्छे से गीला करके निचोड़ लीजिए और गैस ऑन करके थोड़ा सा अलट पलट कर सेक लीजिए। ऐसा करने से ना ये बहुत ज़्यादा ना स्क्रबर का काम करता है और जो ये घिस चुका था ना वो बहुत अच्छे से काम करता है। थोड़ा सा गर्म करने के बाद ना ये बिल्कुल जो लोहे वाला जूना होता है ना, बिल्कुल उसी की तरह काम करता है। अब इसको आपने इस तरीके से कर तो लिया, अब इसको आपको यूज़ कैसे करना है वो भी देख लीजिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि थोड़ा बहुत ज़्यादा घिस चुका है, अब इसे हम फेंकने का सोच रहे हैं। तो ऐसा करने की जगह आप एक बेकार टूथब्रश ले लीजिए जिसका आप यूज़ नहीं करते, या फिर आप लकड़ी की कोई डंडी ले लीजिए, उसका यूज़ कर सकते हैं। और इस पर लगा दीजिए एक बढ़िया सी टाइट करके कोई भी रबड़ बैंड जो भी आपके पास हो। अब ये बहुत अच्छा हमारा क्लीनिंग का आइटम बन गया है। चलिए मैं आपको बताती हूँ कि आप इसको यूज़ कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे सिंक का जो एरिया होता है कई बार वो बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, है ना। तो हम इसका यूज़ कर सकते हैं अपने सिंक को साफ़ करने के लिए, वॉश बेसिन को साफ़ करने के लिए। कई बार ना ऐसी जगह कुछ होती है जहाँ पर हाथ कटने का डर रहता है और वैसे भी हम इस तरीके से साफ़ करते हैं ना तो ये जो जूना होता है बहुत अच्छे से स्क्रबर का काम करता है और अच्छे से हमारे सिंक को नीट एंड क्लीन कर देता है। और साथ ही साथ हमारा जो वॉश बेसिन होता है उसकी भी कुछ ऐसी जगह होती है जहाँ पर गंदगी जमी होती है, तो आप बिना उस गंदगी को टच किए इस तरीके से साफ़ कर सकते हैं। और उसके बाद आप इस स्कॉच ब्राइट को साफ़ कर दीजिए अच्छे से और इसको क्लीन कर लीजिए अपने सिंक को या वॉश बेसिन को, तो ये बहुत अच्छे से क्लीनिंग का आपका आइटम बनकर तैयार हो जाता है, वो भी बिना एक रुपया खर्च किए। तो आप इसे अगर फेंकने की सोच रहे हैं तो इस तरीके से यूज़ करके ज़रूर देखिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये तरीका कैसा लगा। दोस्तों, हम सभी के घर में कभी ना कभी इस तरीके के प्लास्टिक वाले डिस्पोजल ग्लास ज़रूर आए होंगे या फिर शायद कई घरों में अभी भी पड़े होंगे। अभी किसी ना किसी कोने में ऐसे ही पड़े रहते हैं, कभी कभार ही इनका यूज़ होता है। अगर आपके पास भी इस तरीके के कोई भी डिस्पोजल ग्लास हैं या कभी आ जाते हैं तो आप इनका बहुत ही बढ़िया तरीके से यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो ये ग्लास जो होते हैं यूज़ एंड थ्रो वाले होते हैं, यूज़ किया और फेंक दिया, लेकिन आप इसका बहुत अच्छे तरीके से घर में यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले आप एक ग्लास ले लीजिए और किसी भी पेचकस को ले लीजिए, उसकी मदद से आप इसमें गर्म करके थोड़ा सा ना छोटे छोटे छेद कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर छोटे छोटे चार से पाँच छेद कर लेती हूँ। आप जितना छोटे छेद रखेंगे ना उतना बढ़िया रहेगा, ज़्यादा नहीं, सिर्फ चार से पाँच आपको इसमें छेद करने हैं इसके नीचे।
और अब इसका यूज़ कैसे करना है, तो सबसे पहले मैं यहाँ पर टेप ले रही हूँ। टेप को मैंने डबल करके उस पर चिपका दिया है। आप यहाँ पर डबल टेप का यूज़ भी कर सकते हैं। चलिए आपको बताती हूँ कि यूज़ अब इसका कैसे करना है। तो जहाँ पर आपका सिंक होता है, जहाँ पर आप बर्तन धोना पसंद करते हैं, वहाँ पर आपको इसे बहुत ही बढ़िया तरीके से लगा देना है। अब आपको करना क्या है, इसमें जो छोटे छोटे हम छेद किए हैं वो अब इसमें काम क्या करेंगे। जो भी आपका खाने पीने का जो वेस्ट मटीरियल होता है, जो कि अक्सर सिंक की जाली में जाके फंस जाता है और हमारी सिंक कई बार बंद हो जाती है, पानी ही नीचे नहीं जाता, तो ये डिस्पोजल का ग्लास आपका वो सारा कचरे को रोकने का काम करेगा। अब आपको बताती हूँ कैसे। जैसे कई बार लहसुन के छिलके होते हैं, टमाटर के, प्याज के छिलके होते हैं, चाय पत्ती अदरक के छिलके होते हैं, तो आप क्या करेंगे, जितना भी आपका ये सामान होगा, कचरा होगा, आप इसके अंदर डाल दीजिए। आप देखेंगे जितना भी पानी होगा वो नीचे से निकल जाएगा और जितना भी वेस्ट मटीरियल होगा वो ग्लास के अंदर ही रह जाएगा। उसके बाद आप इसको आराम से फेंक सकते हैं। तो आप इसको बहुत ही बढ़िया तरीके से एक डस्टबिन की तरह यूज़ कर सकते हैं अपने सिंक के पास। इससे होगा ये कि आपका सिंक भी ब्लॉक नहीं होगा, नीट एंड क्लीन रहेगा, कोई भी गंदगी इसमें नहीं फंसेगी। I hope कि आपको ये वाला तरीका भी बेहद पसंद आएगा। दोस्तों, हम सभी के घर में जो गैस सिलेंडर होता है इसका हम सभी यूज़ करते हैं, लेकिन आप सबने देखा होगा कभी ना कभी ऐसा आपके साथ हुआ होगा कि खाना बनाते बनाते अचानक से आपको लगता है कि गैस ख़त्म हो गई है और अब खाना कैसे बने। कई बार तो बुकिंग के थ्रू हम गैस सिलेंडर मंगा लेते हैं, लेकिन कई घरों में ना ब्लैक के थ्रू मंगाए जाते हैं, तो उसके अंदर ये सुविधा नहीं होती कि हम बुकिंग करके मंगाएंगे। उसी वक्त जब ब्लैक में हम लेते हैं तो अचानक से जब सिलेंडर ख़त्म हो जाता है तो खाना बनाने की बड़ी दिक्कत हो जाती है। तो उस टाइम पर आप उस चीज़ का यूज़ कर सकते हैं और उससे पहले भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि ना आपको आइडिया लग जाएगा कि आपका गैस सिलेंडर कब ख़त्म होने वाला है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, कोई भी आपको कपड़ा लेना है, तो मैंने यहाँ पर दुपट्टा लिया है और इसमें एक गांठ लगा दी है। अब यहाँ पर आपको लेना है एक पानी का बर्तन और पानी के बर्तन को मैं यहाँ पर रख देती हूँ। अब ये जो कपड़ा हमने लिया है इसको पानी के अंदर अच्छे से बहुत ही बढ़िया तरीके से डिप कर देना है, अच्छे से ये गीला हो जाना चाहिए। कपड़ा आप यहाँ पर कोई भी ले सकते हैं, कॉटन का ले सकते हैं। तो मैंने तो फिलहाल यहाँ पे वाइट कलर का दुपट्टा लिया है। सिर्फ हमें इसको यूज़ करना है सिर्फ ये पता करने के लिए कि गैस में अब सिलेंडर में कितनी ज़्यादा गैस बची है, ताकि हमें आइडिया लग जाए कि गैस सिलेंडर अब कितने दिनों में ख़त्म होने वाला है, ताकि उसी हिसाब से हम अपना इंतज़ाम भी कर सकें। अब यहाँ पे इसको डिप कर दिया है। इसके बाद जो कपड़ा है इसको इस तरीके से गैस सिलेंडर के ऊपर लपेट देना है। कपड़ा ध्यान रखिएगा अच्छे से गीला होना चाहिए। उसके बाद इसको बहुत ही बढ़िया तरीके से आप लपेट दीजिए और कम से कम इसे दो मिनट के लिए ना ऐसे ही रहने दीजिए। दो मिनट बाद आपको चेक करना है कि ये कहाँ कहाँ से गीला है। अब इसका यूज़ क्या होगा ये मैं आपको बताने वाली हूँ। इसको अच्छे से पहले तो ऐसे चिपका दीजिए ताकि ये अच्छे से सिलेंडर के ऊपर चिपक जाएगा, फिर आपको पता चलेगा कि ये किस तरीके से यूज़ करना है। अब जैसे कि हमने इसको चिपकाया था, दो मिनट हो गए थे, तो चलिए अब इसको निकालना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसकी गांठ खोल देती हूँ ताकि हमें पता चले कि अब इसमें गैस कहाँ तक है।
दोस्तों, जब कभी भी हम ये ट्रिक करते हैं ना तो इससे हमें पता चल जाता है कि इसके अंदर कितनी गैस बची है। जहाँ तक गैस इसके अंदर होगी, थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि उतने हिस्से तक ये जो है गीला रहेगा और जहाँ जहाँ से सूख जाएगा जितने हिस्से से इसमें आपको पता चलेगा कि इतने हिस्से से गैस जो है ख़त्म हो चुकी है, यानी इतनी गैस आप यूज़ कर चुके हैं। और जो हिस्सा इसका गीला रहेगा, यानी कि इसके अंदर अब इतनी ही गैस बची है, जिससे कि आपको आइडिया लग जाएगा कि अब जल्दी से गैस सिलेंडर ख़त्म होने वाला है या कुछ दिन और चल जाएगा। तो I hope कि आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। दोस्तों, इस तरीके का ये नींबू निचोड़ने वाला आइटम तो हम सबके घर में होता है, क्योंकि गर्मी आने वाली है और नींबू पानी हम सभी पीना पसंद करते हैं। लेकिन सिर्फ इसका काम नींबू निचोड़ने का ही नहीं होता, हम इसका बहुत ही बढ़िया तरीके से एक घरेलू जुगाड़ भी बना सकते हैं। शायद आपको ये अजीब लगेगा देखने में, लेकिन बहुत ही बढ़िया इसका घरेलू आइटम बनकर तैयार हो सकता है। तो मैं बात कर रही हूँ यहाँ पर इस नींबू निचोड़ने वाले आइटम की कि इसको यूज़ कैसे करें। दोस्तों, हम सबके घर में जो अगरबत्ती होती है, कई बार ना हम इसको जलाते हैं, लेकिन हमें ना इसका स्टैंड नहीं मिलता है, या कई बार हमारे पास होता ही नहीं है, ख़राब हो जाता है। अब अगरबत्ती वैसे तो हम मंदिर में भी यूज़ करते हैं, लेकिन घर में कई लोग खुशबू के लिए भी यूज़ करते हैं, ताकि एक घर में बहुत ही अच्छी खुशबू रहे। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, अगर आपके पास स्टैंड नहीं है ना, तो आप ये नींबू निचोड़ने वाला आइटम यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर छोटे-छोटे जो होल होते हैं ना, उसके अंदर चार से पाँच छः ऐसे होल होते हैं, उसके अंदर आप बहुत ही बढ़िया तरीके से जितनी चाहे उतनी अगरबत्ती आप लगा सकते हैं। तो इस तरीके का यूज़ करेंगे तो आपको स्टैंड की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कहीं भी आप मूव कर सकते हैं, नींबू निचोड़िए और इसमें अगरबत्ती भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों, ये काफ़ी सारी ऐसी ट्रिक्स थी जो आपके डेली काम को बेहद आसान कर देती हैं और साथ ही साथ बचत भी होती है, कोई फालतू खर्चा भी नहीं होता है। और जो हमारी वेस्ट चीज़ें होती हैं जैसे डिस्पोजल के ग्लास, इनका भी हम बहुत ही बढ़िया तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो आप इस वाली ट्रिक को ना यूज़ करके ज़रूर से देखिएगा। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि रोज़ की तरह आपको ये सारी टिप्स पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो हमेशा की तरह एक लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा ताकि इन टिप्स का फ़ायदा बाकी लोग भी उठा सकें। मिलूंगी आपसे फिर एक ऐसे ही नई वीडियो के साथ, कुछ कुछ नई टिप्स के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें। हर हर महादेव।